Swadeshi chikitsa में आज हम chilblain के घरेलू उपचार के बारे में बात करने जा रहे हैं। अगर आपके सर्दियों में हाथ पैर में स्वेलिंग आ गई हो तो आप आलू के रस में नमक मिला के लगा लीजिए, आराम मिलेगा। या फिर उबलते पानी में टर्निप डाल दीजिए, थोड़ी देर उबालिए, उस पानी को गुनगुना जब वो रह जाए तो उससे सिकाई कीजिए, आपको आराम मिलेगा। आज की स्टोरी है mr Johnson. डॉक्टर अंजलि ने घड़ी देखी। पहली बार वो पाँच मिनट लेट थी। डॉक्टर अंजलि को देखकर कोई अट्रैक्ट नहीं होता था। हाइट लगभग पाँच फुट, छोटी छोटी थकी हुई आँखें, पतले सफ़ेद बाल, देखकर लगता मानो बहुत थकी हुई हूँ। थोड़ी झुक कर चलती थी। पतला लंबा चेहरा, चेहरे पर कई निशान। उम्र लगभग पचास वर्ष, परंतु अपनी उम्र से काफ़ी बड़ी दिखती थी, मानो सत्तर साल की हूँ। मुश्किल से हिलती थी, जहाँ देखती बस वहीं देखती रहती। लगता बहुत कम शब्द हैं डॉक्टर के पास, बोलती बहुत कम, परंतु हंसती तो बिल्कुल नहीं थी। रोज़ सफ़ेद कोट पहनती थी, इस सफ़ेद कोट में और काली भद्दी नज़र आती थी। लंबे पतले हाथ, मानो किसी पुतले के हों। पिछले पच्चीस साल से प्रैक्टिस कर रही थी। डॉक्टर अंजलि साइको एनालिस्ट, बाहर बोर्ड लगा था। उन्हें देखकर नहीं लगता था कि डॉक्टर से कोई मरीज ठीक भी होता होगा, परंतु ये बहुत बड़ा सच था कि वो हमारी कंट्री की हाईली पेड डॉक्टर थी। भगवान ने उन्हें चमत्कारी हाथ दिए थे। वह जिसे हाथ लगाती वह ठीक हो जाता। मरीज वो बिना बोले ठीक कर देती थी। एक दिन डॉक्टर अंजलि को ग्रीन एलिफेंट रियल एस्टेट के ओनर mr Johnson का फ़ोन आया। वो हमारी कंट्री के टॉप टेन अमीर लोगों में से एक थे। mr Johnson ने डॉक्टर अंजलि को इनवाइट किया, परंतु डॉक्टर ने उन्हें मना कर दिया। वो सिर्फ अपने new town one one six first floor वाले क्लिनिक पर ही मिलती थी। mr Johnson दिन रात बिजी रहते थे। वो मंडे ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर को डॉक्टर अंजलि के क्लिनिक गए। डॉक्टर अंजलि यस mr Johnson, मैं क्या हेल्प कर सकती हूँ आपकी? mr Johnson बोले, You know doctor, I am busy man, मैं बहुत बिजी रहता हूँ, टाइम नहीं है मेरे पास, इसलिए मैं चाहता हूँ रोज़ आप मुझे मेरे घर पर आके देखें। सॉरी mr Johnson, मैं किसी को भी घर जाके नहीं देखती हूँ, इसलिए आपको मेरे क्लिनिक ही आना होगा। ओके डॉक्टर, मुझे रोज़ एक सपना आता है और अब मुझे नींद भी नहीं आती। mr Johnson, मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आप जल्द ठीक हो जाएं, बाकी भगवान की मर्जी है। डॉक्टर, मेरे सपने में एक बीस साल की लड़की टीना कश्यप दिखाई देती है और वो लड़की मेरे साथ रेस लगाती है रोज। वो रेस में मेरे से बहुत आगे निकल जाती है और लोग मुझ पर जोर जोर से हंसते हैं। मुझे बड़ी शर्म आती है और फिर मैं घबरा कर उठ जाता हूँ। मैदान में नहीं, अपने कमरे में सो रहा हूँ, पसीनों पसीनी, सपने के डर से मुझे इतना पसीना, मुझे रोज़ सपने से अब डर लगने लग गया है। डॉक्टर अंजलि एक भी शब्द नहीं बोली, वो बस लगातार बिना पलकें झपकाए mr Johnson को देखती रही। डॉक्टर अंजलि के फेस पर कोई एक्सप्रेशन नहीं थे, वो जानती थी mr Johnson झूठ बोल रहे हैं। नेक्स्ट डे mr Johnson फिर आए। डॉक्टर अंजलि बोली, आज क्या सपना देखा आपने mr Johnson? mr Johnson बोले, आज डॉक्टर मुझे डिफरेंट सपना आया है, परंतु नींद फिर नहीं आई। मैं टीना कश्यप से रेस में बहुत पीछे रह गया और भागते भागते फिर गिर पड़ा। लोग मुझ पर जोर जोर से हंस रहे थे। मैं भागकर कार में चला गया। थोड़ी देर बाद मेरे पास टीना आई, बोली, सर। परंतु मैंने उसे गोली मार दी। फिर मेरी नींद खुली। मुझे बहुत डर लग रहा था। डॉक्टर अंजलि बोली, mr Johnson, मैं आपकी पूरी मदद करूंगी, परंतु प्लीज़ आप मुझे झूठी स्टोरी मत सुनाइए, मुझे सच बताइए। mr Johnson बोले, डॉक्टर, टीना मेरे दोस्त की बेटी है। वो पिछले साल ही अमेरिका से पढ़ाई कर कर आई है और उसने अपनी एक अलग blue sapphire real estate start की थी। पिछले एक साल के अंदर ही वो कंपनी बहुत पॉपुलर हो गई। मेरे क्लाइंट मुझे छोड़कर टीना को ज्वाइन कर रहे हैं। यह सोच सोच के मुझे नींद नहीं आती है। Next day doctor Anjali mister Johnson का इंतज़ार करती रही, परंतु वो नहीं आए। फिर उन्होंने शाम को टीवी में न्यूज़ देखी। एक बीस साल की लड़की टीना कश्यप को किसी ने गोली मार दी और ग्रीन एलिफेंट रियल एस्टेट के मालिक mr Johnson ने सुसाइड कर लिया है। डॉक्टर अंजलि अपने आप से बोली, सॉरी mr Johnson, आपने सपने को हकीकत समझ लिया और मैं फ़र्स्ट टाइम किसी की मदद नहीं कर सकी। सॉरी। नमस्कार।